कई लोग चेहरे के जिद्दी जाईयों को हटाने के लिए तरह तरह की ब्यूटी फ्रोर्स का इस्तेमाल करने लगते हैं लकिन इसमें भी मन मुताबिक रेजल्ट नहीं मिलता है अगर आप भी चेहरे के जाईयों से परिशान है तो आपके लिए ये वीडियो बहुती बेनिफिट होने वाला है फिर अपने चेहरे पे अपलाइकन ले फिर हलके हलके हाथों से ऐसे मसाज करें इसके लिए आप दो तिन चमश हल्दी को एक प्यान में अच्चत्रा से गरम करें चेहरे पर लगाएं चाहे महिला हो या पूरुज निखरी और बेदाग तोचा हर किसी को पसंद होती है लेकिन पल्यूशन, गलत खान पान, खराब जीवन सेली और गलत प्रोड़क्स के यूज से चेहरे पे दाग धबे और जहायों की प्रोब्लेम होने लगती है चेहरे पे पिंग्मेटेशन आपकी खुबसरती पे दाग लगा देती है इसकी बज़े से तोचा धबे दाब दिखने लगती है और स्कीन का रंग भी डार्क हो जाता है एसे में कई लोग चेहरे के जिद्धी जहायों को हटाने के लिए तरह तरह की ब्यूटी प्रोड़का इस्तेमाल करने लगते हैं लेकिन इसमें भी मन मुताबिक रेजल्ट नहीं मिलता है अगर आप भी चेहरे के जहायों से परिशान है तो आपके लिए वीडियो बहुती बेनिफिट होने वाला है आज की वीडियो में हम बात केरेंगे चेहरे से दाख धबे और झायों को मिताने के लिए նेरे नारियल तेल के लिए60 का इस्तेमाल वीडियो पसंद आई तो लाइक और आपने दोस्तों के साथ सेर्वी कर दो बेल आइकन प्रेस के दो ताकि मैं नहीं विडियो जो भी अपलड करू आपके पांच तुरन टीप पिसर मिल जाए तो चलो वीडियो को सुरू करते हैं पिंग मेटेशन को दूरकरने में नारेला वीडियो पाइदमन सावित हो सकता है यह दाग धब जहायें तैनिंग को दूर करने में मदद करता है साथ ही स्कीन को ग्लोईंग और चमकदार भी है तो आइए जानते हैं सबची पर बात करेंगे नारेलतै और इलेवरा चेहरे से जाइयों को फटाने के लिए आप नारेल तेल के साथ एलसे जोड़स आइब कर सकते हैं इसका प्रोयक करने के लिए एक कोटोरी में एक चमाच नारेल का तेलने और उसमें एक जोड़ से बbudjin फीर अपने जहरे अप्लाइ के ले अप्लाइ के लाटता है रात भर अपने चहरे पे रहने दे सुवह जब उठे नर्मल पानी से अपने फेस को वास करें इससे जाईयां धिरे-धिरे कम होने लगेंगी यह तो रही पहली चीज आप दूसरी चीज जो है वो है नारियल तेल और हल्दी नारियल तेल और हल्दी आपके चहरे से दाग प्रबे और जाईयों को हटा सकता है इसके लिए आप दो तिन चमस्च हल्दी को एक प्यान में अच्छतरा से गरम करें इसको तब तक गरम करें जब तक की हल्दी कारण काला ना हो जाए फिर इसको एक बावल में निकालके थोड़ा थंडा कर लें हल्दी थंडा हुने के बाद इसमें नारिल तिल को मिला के पेस्ट बना रहा हुने और बीस मिनिट के लिए छोड़ दें फिर अपने तेरे को नर्माल पानी से वास्ट बावल में कर लिए वीक में दो बार इसे लगाने से काफी फाइदा मिलता है तीसरी चीज़ों है नारिल तेल और निम्बू का रज निम्बू के रस्में विटामिन की भरपूर मात्रा में होता है जो स्कीन के दाग धब्बे और ज्ञाइयों को दूर करने में मदद करता है इसका इस्तिमाल करने के लिए आप नारेल तेल में एक चमस फिर इस मिश्रन को कटन की मदद से चहरे पे लगाएं करीब 15 मिनिर के बाद चहरे को गुन्वने पाने से धोलें बहतर रेजल्ट के लिए सब्ता हमें दो तिन बार इसका इस्तिमाल करें चहरे से जाईयों को हटाने के लिए नारेल तेल काफी फाइदमन सावित हो सकता है हाला कि आपकी स्कीन सेंसिटिव है तो इस्तेमाल करने से पहले एक बार पेज़ टेस्ट जरूर करें अगर आप एसे ही स्कीन क्यार हैर क्यार फेश योगा और व्यूटी रिलेटिज सब्सक्राइब करें और वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और आपने दोस्तों के साथ सेर भी करें बेल आइकन प्रेस करें ताकि में नए वीडियो जब अपलोड करूं आपके पार तो नेटिविक्शन मिल जाए तो आज मैं रखते हूं फिर मुलाकात होगी और एक न